नमस्कार, आप लाइव सिटीज देख रहे हैं। बिहार में कोरोना के संकट काल के दौरान स्वास्थ्य विभाग आलोचना का कई बार पात्र बना। ये बात भी सामने आई कि स्वास्थ्य विभाग में लोगों के साथ साथ संसाधनों की भी घोर कमी है, जिसे मानने के लिए सरकार और स्वास्थ्य विभाग कभी भी तैयार नहीं होता है। बिहार में कोरोना कम हो गया है, लेकिन ये कहना बिल्कुल गलत है कि ये पूरी तरह से खत्म हो चुका है या फिर जा चुका है। बिहार में अभी खतरा पूरी तरह टला नहीं है। ऐसे में सरकार भी फिलहाल ऐसा कोई कदम नहीं उठाना चाहती जिसकी वजह से बाद में आलोचना का पात्र बनना पड़ जाए। यही कारण है कि बिहार के सीएम Nitish Kumar ने और बिहार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा एक बड़ा ऐलान एक बार फिर से कर दिया गया है। इस वीडियो में हम आपको यही बताने जा रहे हैं कि इस बार Bihar Sarkar ने क्या निर्णय लिया है और किसके बारे में और क्यों लिया है। तो इसलिए बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक और जाने बिहार में स्वास्थ्य विभाग के उस फैसले को जो एक बार फिर से राज्य के चिकित्सकों और स्वास्थ्यकर्मियों की छुट्टियों के संबंध में जारी किया गया है। कोरोना महामारी को देखते हुए बिहार स्वास्थ्य विभाग ने मंगलवार को फिर से सभी चिकित्सकों के साथ स्वास्थ्यकर्मियों के सभी प्रकार के अवकाश को 15 जून तक के लिए रद्द करने का आदेश निर्गत कर दिया है। यह आदेश तत्काल प्रभाव से लागू भी हो गया है। सरकारी आदेश में कहा गया है कि कोरोना वायरस के अप्रत्याशित रूप से बढ़ते संक्रमण की रोकथाम के लिए विशेष चौकसी और मॉनिटरिंग की आवश्यकता को देखते हुए सभी चिकित्सा पदाधिकारियों, संविदा नियोजित सहित जिसमें चिकित्सा पदाधिकारी से लेकर निदेशक प्रमुख, मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य, अधीक्षक से लेकर जूनियर रेजिडेंट सहित निदेश विशिष्ट चिकित्सा संस्थान तथा राज्य के सभी स्वास्थ्यकर्मियों, paramedical, GNM, ANM, OT assistant, lab technician सहित सभी चतुर्थ वर्गीय कर्मियों के सभी प्रकार के अवकाश पूर्व में निर्गत आदेश को 15 जून तक विस्तारित कर दिया गया है। आदेश में कहा गया है कि जो चिकित्सा पदाधिकारी और स्वास्थ्यकर्मी अवकाश पर हैं उन्हें अविलंब कर्तव्य पर योगदान करने का निर्देश दिया जाता है। वहीं बिहार में कोरोना की तीसरी लहर की तैयारी भी सरकार की ओर से की जा रही है और यही कारण है कि एक बार फिर से बिहार के सभी स्वास्थ्यकर्मियों के छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है, जिसमें यह कहा जा रहा है कि बिहार में अभी कोरोना का संक्रमण थमा नहीं है और इतना ही नहीं, जो स्वास्थ्यकर्मी फिलहाल अवकाश पर चल रहे हैं उन्हें भी तुरंत बुलाकर कार्य में शामिल होने का आदेश निर्गत कर दिया गया है। बहरहाल आप बने रहें लाइव सिटीज के साथ। यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपको खबरों से अपडेट रख सकें।